नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम experiment करके चेक करेंगे कि rectifier कैसे काम करते हैं। दोनों ही तरह के rectifier, half wave और full wave rectifier का experiment हम करेंगे, लेकिन experiment करने से पहले थोड़ी सी theory समझ लेते हैं। सबसे पहली बात, rectifier आखिर होता क्या है, ये क्या काम करता है। तो rectifier एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। अब बात उठती है ये एसी और डीसी क्या होते हैं। तो एसी और डीसी दो तरह के करंट हैं, एसी करंट या डीसी करंट। एसी करंट को हम कहते हैं अल्टरनेटिंग करंट और वहीं डीसी करंट को डायरेक्ट करंट। एसी करंट वो करंट है जो हमारे घर पे पावर सप्लाई के थ्रू आता है, मतलब हमारे घर के टीवी, पंखे, कूलर, ये सब एसी करंट पर वर्क करते हैं। ये हाई वोल्टेज का होता है और हमारे घरों में जो एसी करंट की वैल्यू होती है वो होती है 240 वोल्ट। और वहीं डीसी करंट की बात करें तो डीसी करंट बैटरी से जो करंट निकलता है वो डीसी करंट कहलाता है। इसके अतिरिक्त डीसी जनरेटर भी होते हैं जो डायरेक्ट डीसी करंट प्रोड्यूस करते हैं। डीसी करंट बहुत कम वैल्यू का होता है। जैसे हम देखते हैं हमारी बैटरी जो है डेढ़ वोल्ट की, तीन वोल्ट की, छः वोल्ट की, नौ वोल्ट की, बारह वोल्ट की, तो काफ़ी कम वोल्टेज का करंट होता है डीसी करंट। अब अगर इसको वेवफॉर्म वाइज समझें तो एसी करंट की वेवफॉर्म कुछ ऐसी होती है जिसको हम साइनोसोडियल वेवफॉर्म कहते हैं। वेवफॉर्म से कुछ क्लियर होता है कि एसी करंट जो है सर्किट में पहले एक ओर फ्लो करता है, फिर अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करता है। और इस सर्किट में हम देख सकते हैं कि ये वेवफॉर्म जो है जहाँ पर हमारा जो पीक है वो पॉजिटिव में है, तब सर्किट में करंट क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है और दूसरे सर्किट में करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है। तो ये कंडीशन है इस पार्ट की और ये कंडीशन है इस पार्ट की। मतलब एक साइकिल पूरी होने में एसी करंट सर्किट में दो अलग-अलग डायरेक्शन में फ्लो करता है और ऐसी 50 साइकिल पूरी होती हैं एक सेकंड में। मतलब हमारे यहाँ जो एसी करंट आता है उसकी फ्रिक्वेंसी है 50 हर्ट्ज़। तो एक सेकंड में 50 बार करंट क्लॉकवाइज और 50 बार एंटी क्लॉकवाइज सर्किट में फ्लो करता है। साथ ही साथ एसी करंट कांस्टेंट नहीं होता। आप देख रहे हैं कि एसी करंट की वैल्यू पहले जीरो से बढ़ रही है, मैक्सिमम तक पहुंच रही है, फिर जीरो पे आ रही है, फिर नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ रही है, मैक्सिमम पे पहुंच रही है और फिर जीरो पे आ रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एसी करंट जो है एक वेरिएबल करंट है और वो हमेशा चेंज होता रहता है। करंट की वैल्यू भी चेंज होती है और डायरेक्शन भी चेंज होती रहती है। लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि हमारे घरों में 240 वोल्ट का एसी करंट आ रहा है, तो ये इसकी आरएमएस वैल्यू या फिर हम इसको एवरेज वैल्यू भी कह सकते हैं कि लगभग लगभग 240 वोल्ट का एवरेज करंट या एवरेज वोल्टेज हमारे यहाँ आता है। अब कन्वर्टर, क्या हम एसी करंट को डीसी में कन्वर्ट कर सकते हैं या डीसी को एसी में कन्वर्ट कर सकते हैं? तो जी हाँ, हम डीसी को एसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे हम अपने घरों में देखते हैं, हम अपने घरों में इन्वर्टर लगाते हैं इमरजेंसी सिचुएशन के लिए। जब लाइट चली जाए तो हमारा इन्वर्टर वर्क करता है। तो इन्वर्टर एनर्जी कहाँ से ले रहा है? बैटरी से, और बैटरी दे रहा है डीसी करंट। इन्वर्टर इस डीसी करंट को एसी में कन्वर्ट करता है और फिर हमको हमारे घर पर पावर सप्लाई देता है, क्योंकि हमारे घर के सभी अप्लायंस एसी पे काम करते हैं।
वहीं अगर हम डीसी की बात करें तो डीसी की वेव फॉर्म कांस्टेंट होती है। ये सर्किट में एक डायरेक्शन में फ्लो करता है तो उसी डायरेक्शन में हमेशा फ्लो करता रहता है, ना ही इसकी डायरेक्शन चेंज होती है, ना ही इसकी वैल्यू चेंज होती है। फॉर एग्जांपल अगर हम सिक्स वोल्ट की बैटरी कनेक्ट करते हैं तो सिक्स वोल्ट की बैटरी से कांस्टेंट सिक्स वोल्ट का करंट एक ही डायरेक्शन में हमको मिलता है। ये होता है डीसी करंट। ये डीसी करंट की सर्किट में हमको दिखाया गया है कि हमेशा एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है। अब बात करते हैं एसी टू डीसी कन्वर्टर की। क्या एसी करंट को डीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है? जी हाँ, एसी करंट डीसी में कन्वर्ट होता है और इसके बहुत सारे अप्लायंसेस हैं, जैसे हमारे मोबाइल चार्जर, हमारे बैटरी चार्जर, एडेप्टर, ये सब एसी टू डीसी कन्वर्टर हैं और यही है रेक्टिफायर्स, क्योंकि इन सब चार्जर्स में रेक्टिफायर का सर्किट होता है। वैसे ये सर्किट चार्जर के अंदर काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन हम इसको बड़े सिंपल तरीके से डायोड की हेल्प से समझ सकते हैं कि कैसे रेक्टिफायर काम करता है। आइए देखते हैं रेक्टिफायर। तो सबसे पहला half wave rectifier. Circuit को ध्यान से देखें, ये प्राइमरी और ये सेकेंडरी। तो प्राइमरी और सेकेंडरी का मतलब हुआ है कि यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर रखा हुआ है। ट्रांसफार्मर के इनपुट वाइंडिंग को हम कहते हैं प्राइमरी और आउटपुट वाइंडिंग को सेकेंडरी। ट्रांसफार्मर यहाँ क्यों लगाया गया है? क्योंकि ये जो डायोड हैं ये काफ़ी कम वोल्ट पे काम करते हैं। हम 220 वोल्ट डायोड को अगर डायरेक्ट दे देंगे तो डायोड हमारा बर्न हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा। इसीलिए हम ट्रांसफर, ट्रांसफार्मर से स्टेप डाउन करके डायोड को वोल्टेज देते हैं। यहाँ लिखा हुआ है लोड। बुक्स में हमेशा लोड की जगह हम रेजिस्टेंस लगाते हैं, लेकिन जब हम प्रैक्टिकल करते हैं तो लोड की जगह किसी न किसी डिवाइस को या अप्लायंस को हम कनेक्ट करते हैं। तो यही सर्किट को हम experiment करके समझते हैं। देखिए सर्किट के कंपोनेंट हमने कलेक्ट कर लिए हैं। ये डायोड है, डायोड कुछ इस तरह से दिखता है। अगर करंट इस ओर फ्लो हो रहा है, मतलब ये जो साइनी लाइन दिख रही है, इस सिल्वरी लाइन की ओर अगर करंट फ्लो हो रहा है तो हम कह सकते हैं डायोड फॉरवर्ड बायस में है। अगर मैं डायोड को इस तरह से लगा दूं तो ये डायोड रिवर्स बायस में हो जाएगा और काम नहीं करेगा। इसलिए डायोड को मैं इस तरह से, क्योंकि डायोड की डायरेक्शन यहाँ हमारी इस ओर है, तो मैंने ये डायोड यहाँ कनेक्ट कर दिया। ये एलईडी है, 12 वोल्ट की LED, red wire plus wire है, इसलिए करंट जब इस तरह से फ्लो होगा तो पहले प्लस आएगा, तो मैं प्लस वायर को यहाँ पर और रेड वायर को यहाँ नीचे कनेक्ट कर दूँगा। ये ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर का काम है यहाँ वोल्टेज को स्टेप डाउन करना या वोल्टेज को रिड्यूस करना। ट्रांसफार्मर डायरेक्ट एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट नहीं करता है, बल्कि एसी को ही एसी में कन्वर्ट करता है रिड्यूस्ड फॉर्म में। तो ये 909 ट्रांसफार्मर है। इसके ये जो दो वायर दिख रहे हैं, एक ज़ीरो और एक नाइन, ज़ीरो पर ज़ीरो वोल्ट और नाइन पर नाइन वोल्ट, मतलब ये प्लस है और ये माइनस है। इन दोनों के अक्रॉस हमको नाइन वोल्ट का एसी वोल्टेज मिल जाएगा। तो सबसे पहला काम है हमारा ट्रांसफार्मर को कनेक्ट करना। मैं आपके सामने ट्रांसफार्मर को पावर सप्लाई से कनेक्ट कर रहा हूँ। ये देखिए, पावर सप्लाई से मैंने ट्रांसफार्मर को इनपुट एसी वोल्टेज 220 वोल्टेज दे दिया। अब चेक करता हूँ इस मल्टीमीटर की हेल्प से कि ट्रांसफार्मर में कितना वोल्टेज आ रहा है। तो ये जो एसी का पॉइंट है, 200 पर मैंने इसको सेट कर लिया। अब रेड और येलो के अक्रॉस वोल्टेज चेक कर रहा हूँ। देखिए 10.2 वोल्टेज दिखा रहा है, लगभग लगभग 9 के आसपास है। तो थोड़ा बहुत एरर होता है, इसलिए 10 वोल्टेज हमको एसी वोल्टेज यहाँ पर मिल रहा है। अब इस एसी को हमको डीसी में कन्वर्ट करना है डायोड की हेल्प से। तो आइए सर्किट को कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर मैं कुछ छोटे डायोड यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इनको कनेक्ट करना आसान है। ये देखिए सर्किट की तरह ही मैंने ये डायोड को यहाँ कनेक्ट कर लिया। एक और वायर, देखिए जैसे ही मैंने दूसरा वायर भी कनेक्ट कर दिया, हमारा ये एलईडी ऑन होने लगी है। ये एलईडी हमको हल्की हल्की ब्लिंक करती हुई दिख रही है। अगर मैं इस एलईडी को, क्योंकि ये half wave rectifier है, यहाँ क्या हो रहा है देखिए, इस वेव फॉर्म में हम इनपुट और आउटपुट को समझते हैं, क्योंकि एसी करंट हमारा कुछ इस तरह से होता है। पहले प्लस साइकिल में फ्लो होता है, फिर माइनस साइकिल में। मतलब करंट सर्किट में एक बार अगर हम इसको यहाँ रख दें और यहाँ से समझने की कोशिश करें तो इस डायोड के थ्रू पहले हाफ साइकिल में करंट इस तरह से फ्लो होता है। तो जब जब भी पॉजिटिव हाफ, हाफ साइकिल आती है, इस लोड रेजिस्टेंस या इस एलईडी के अक्रॉस करंट पास होता है। तो जब जब करंट पास होता है तो ये डायोड कंडक्ट होता है और यहाँ पर हमको पॉजिटिव वोल्टेज मिलता है। नेगेटिव वोल्टेज यहाँ पर हमको नहीं मिल रहा है, क्योंकि इस तरह से जब जब करंट फ्लो होगा तो ये डायोड इस वोल्टेज के लिए, नेगेटिव सप्लाई के लिए रिवर्स बायस में होगा और रिवर्स बायस में होने की वजह से यहाँ डायोड कंडक्ट नहीं करता है तो करंट फ्लो ही नहीं होता। फिर जब अगली पॉजिटिव साइकिल आती है तो फिर डायोड कंडक्ट होता है। तो ये जो हमको एलईडी ब्लिंक करते हुए हल्की हल्की दिख रही है, ये इसी कंडक्टिंग, तो ये जो एलईडी हमको हल्की हल्की ब्लिंक करते हुए दिख रही है वो इसी वजह से दिख रही है क्योंकि डायोड केवल एक तरफ ही काम कर रहा है और half wave ही हमको दिख रही है। अगर मैं इस एलईडी को स्लो मोशन में, मेरे मोबाइल में कुछ एक अल्ट्रा स्लो मोशन का फीचर है, मैं अल्ट्रा स्लो मोशन में आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमने सुपर स्लो मोशन में देखा कि एलईडी थोड़ी देर ऑन हो रही है और थोड़ी देर ऑफ हो रही है। तो सुपर स्लो मोशन में क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ जो आउटपुट है वो half wave rectifier का आउटपुट है। आइए अब पढ़ते हैं full wave rectifier. तो दोस्तों ये जो सर्किट दिख रहा है ये है full wave rectifier का सर्किट। यहाँ पर ट्रांसफार्मर सेंटर टैप ट्रांसफार्मर लिखा हुआ है, तो जो ट्रांसफार्मर हम यूज़ कर रहे हैं वो सेंटर टैप ट्रांसफार्मर ही है। इनपुट में एसी वोल्टेज और आउटपुट में तीनों वायर में हमने कनेक्शन जोड़े हैं, दो डायोड लगे हुए हैं। पहला डायोड है सबसे ऊपर वाले वायर और दूसरा डायोड सबसे नीचे वाले वायर में। तो दूसरा डायोड भी मैं कनेक्ट कर देता हूँ। इन दोनों डायोड को यहाँ पर बीच में जॉइंट कर दिया है, तो मैं इन दोनों डायोड को यहाँ जॉइंट कर देता हूँ।
अब इन दोनों के जंक्शन और तीसरे वायर से एक रेजिस्टेंस जुड़ा हुआ है, तो मैं इन दोनों के बीच फिर से एलईडी को ज्वाइंट कर दे रहा हूँ। तो अब एलईडी की लाइट पहले से ज़्यादा स्टेबल हमें दिख रही है। यहाँ पर हमको फुल वेव रेक्टिफाइड आउटपुट मिल रहा है। अब यहाँ से समझते हैं, पहले कंडीशन जब पॉजिटिव हाफ साइकिल सर्किट में फ्लो हो रही थी, करंट कुछ इस तरह से फ्लो हो रहा था, तो करंट इस डायोड से पास होता हुआ और यहाँ से करंट रिटर्न हो रहा था, मतलब अभी करंट सर्किट में पॉजिटिव डायरेक्शन में था और ये डायोड कंडक्ट हो रहा था D1, इसलिए हमको positive half cycle cycle output में भी मिल रही है। नेगेटिव हाफ साइकिल में क्या होगा, जब करंट कुछ इस तरह से फ्लो हो रहा होता तब देखिए करंट डायोड D2 से पास होता हुआ फिर ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ओपन सर्किट है, ये डायोड रिवर्स बायस है तो करंट को पास नहीं होने देगा। करंट फिर यहीं आरएल से लौटता हुआ फिर सर्किट में आ जाएगा, यानी फिर हमको पॉजिटिव हाफ साइकिल ही मिल रही है D2 के दौरान भी, दोनों बार पॉजिटिव साइकिल मिल रही है। तो जो अल्टरनेटिंग करंट था उसको हमने सिंगल डायरेक्शन में कर लिया, इसलिए हम कह सकते हैं कि हमने एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दिया। हालांकि ये उतनी प्योर डीसी नहीं है जैसा कि हमने सर्किट में देखा था कि डीसी कुछ ऐसी होती है, लेकिन फिर भी ये कुछ इस तरह से डीसी है, थोड़ी सी इम्प्योर है, इसमें फिल्टर के सर्किट लगा के, कैपेसिटर लगा के हम प्योर कर सकते हैं, लेकिन ये भी एक तरह का डीसी आउटपुट है। आइए इसको भी हम सुपर स्लो मोशन में देखते हैं कि इसका आउटपुट। तो यहाँ हमको सुपर स्लो मोशन में एक स्टेबल आउटपुट दिख रहा है। एलईडी का ऑन ऑफ होना उतना ज़्यादा नहीं है जितना कि half wave rectified output में था, तो क्योंकि ये full wave rectified output है, तो ये है full wave rectifier. आइए एक और experiment करते हैं, दोनों डायोड D1 और D2 में एक एक एलईडी कनेक्ट करते हैं। तो इस तरह से हमने सर्किट कनेक्ट कर दिया, इस डायोड D1 के बाद एक एलईडी और इस डायोड D2 के बाद एक एलईडी लगा दी और यहाँ लोड को हमने शॉर्ट कर दिया है। इसका मतलब दो half wave rectifier ऊपर और नीचे हमने यहाँ लगा दिए हैं। पॉजिटिव हाफ साइकिल में ये एलईडी ऑन हो रही है और नेगेटिव हाफ साइकिल में ये ऑन हो रही है। तो देखते हैं सुपर स्लो मोशन में क्या ये अल्टरनेटिंग वे में ऑन ऑफ हो रही है या नहीं। तो देखा आपने, जब हमने वीडियो को काफ़ी स्लो कर दिया तब हम देख पा रहे हैं कि पॉजिटिव हाफ साइकिल में ये एलईडी और नेगेटिव हाफ साइकिल में ये वाली एलईडी ऑन हो रही है और एक अल्टरनेटिंग वे में ऑन ऑफ हो रही है, क्योंकि हमारा वीडियो बहुत स्लो है। तो जो चीज़ हम आंखों से नहीं देख पा रहे थे, स्लो मोशन वो क्लियरली दिख रही है कि किस तरह से half wave और full wave rectifier काम करते हैं, एलईडी कैसे रुक रुक के ऑन और ऑफ हो रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा और समझ में भी आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।